नमस्ते बच्चों, पत्र लेखन में औपचारिक पत्र के साथ मैं आज प्रस्तुत हूँ। पहले वीडियो में अनौपचारिक पत्र के बारे में आपने जाना। अब इस वीडियो में हम औपचारिक पत्र के प्रकार और उसके अंग और प्रारूप के बारे में हम जानेंगे। पत्रों की आवश्यकता को देखते हैं हम कि पत्र संदेश भेजने के माध्यम होते हैं। इनके द्वारा घर परिवार अपने मन के विचारों को हम प्रकट करते हैं। मित्र, सगे संबंधी, संपादक, सरकारी अधिकारी आदि को हम पत्र लिखते हैं और पत्र लिखना एक कला है। तो ये पत्र के दो भेद हैं, औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र, जो लोगों के संबंधों के आधार पर दो भेद बनाए गए हैं। अच्छे पत्र की विशेषता होती है कि उसमें विचारों की स्पष्टता होती है, भाषा शैली और वो फॉर्मेट के अनुरूप होता है। औपचारिक पत्र के बारे में जानते हैं। औपचारिक पत्र वे पत्र हैं जिन व्यक्तियों के साथ हमारे व्यक्तिगत या पारिवारिक संबंध नहीं होते, उन्हें लिखे जाते हैं और जिनके साथ फॉर्मेलिटी होती है, यानी हम जिनसे केवल अपने व्यवसाय या कार्य के बारे में ही बात करते हैं, वैसे इन्हें अलग-अलग लोगों के पास भेजे जाने के आधार पर निम्नलिखित पत्रों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे आवेदन पत्र, शिकायती पत्र, व्यावसायिक पत्र, संपादकीय पत्र, पूछताछ संबंधी पत्र, व्यावसायिक पत्र, सूचना देने हेतु पत्र, अनुरोध निवेदन पत्र। तो जब हम किसी ऐसे व्यक्ति को लिखते हैं जिनके पास हमें केवल अपनी शिकायत, व्यवसाय संबंधी सूचना या कोई नौकरी के लिए आवेदन या किसी कार्य के लिए निवेदन हम कर रहे हों, संपादक को पत्र लिख करके समाचारों को प्रकाशित करने की बातें कर रहे हों, तो ऐसे पत्र औपचारिक पत्र कहलाते हैं। इन व्यक्तियों के साथ हमारे पारिवारिक या व्यक्तिगत संबंध नहीं होते, इसलिए इन पत्रों के नाम औपचारिक पत्र हैं, यानी फॉर्मेलिटी, फॉर्मल पत्र, फॉर्मेलिटी निभाने वाले पत्र। औपचारिक पत्र के प्रकार हैं, उनके आधार पर प्रार्थना पत्र का प्रारूप और प्रार्थना पत्र के अलावा जितने पत्र हैं उनका प्रारूप में थोड़ा सा अंतर होता है, जिन्हें हम वीडियो में आगे देखेंगे। तो सामान्य तरीके से औपचारिक पत्र प्रारूप है, उसे हम देखते हैं। सबसे पहले पत्र प्रेषक का पता होता है जो सबसे ऊपर लिखा जाता है। उसके बाद उसके नीचे दिनांक यानी तिथि लिखी जाती है जो पता के नीचे होती है। तीसरे नंबर पर पत्र प्रापक, जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका पद तथा पता लिखा जाना है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पद कहा गया है, यानी प्रधानाचार्य एक पद है, पोस्ट मास्टर एक पद है, थानाध्यक्ष एक पद है, तो उनका पद और उनका फिर पता। उसके बाद विषय यानी पत्र किस विषय वस्तु पर लिखा गया है उसका संक्षिप्त रूप विषय के रूप में होता है, जो टॉपिक होता है उसके संक्षिप्त रूप में, और ये कम शब्दों में लिखा जाना चाहिए। उसके बाद संबोधन, जिसे पत्र लिख रहे हैं उसके लिए उचित संबोधन, लेकिन इन पत्रों में अभिवादन नहीं होता। संबोधन आमतौर पर महोदय या महोदया अभिवादन नहीं होता। अनौपचारिक पत्र में अभिवादन होता है। वहां पर अगर आपने संबोधन लिखा आदरणीय पिताजी तो अभिवादन लिखते हैं चरण स्पर्श, लेकिन यहाँ पर संबोधन होगा महोदय या महोदया, लेकिन अभिवादन नहीं होता है। उसके बाद मूल विषय, जिस विषय वस्तु के लिए पत्र लिख रहे हैं उस विषय को दो या तीन अनुच्छेदों में लिखते हैं। पत्र की समाप्ति धन्यवाद सहित होता है और सबसे अंत में पत्र की समाप्ति में आत्मनिर्देश, आत्मनिर्देश अर्थात आपका अपना परिचय। तो आपका अपना परिचय उस व्यक्ति से सीधा तो कोई होता नहीं, क्योंकि आपने थानाध्यक्ष को लिखा, पोस्ट मास्टर को लिखा, बिजली विभाग के अधिकारी को लिखा, तो उससे आपका सीधा कोई संबंध या रिलेशन होता नहीं, तो आप वहां पर लिखेंगे प्रार्थी या भवदी। हाँ, केवल जब आप प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखेंगे तो अब सबसे अंत में आपका आज्ञाकारी शिष्य ये आप लिखते हैं। तो बच्चों इसी फॉर्मेट को हम देखते हैं। सबसे किनारे सबसे ऊपर प्रेषक का पता बाएं तरफ यानी लेफ्ट साइड में, और प्रेषक के पता में सबसे अच्छा होगा कि आप परीक्षा भवन लिखें। उसके बाद उस परीक्षा भवन का एक पता होगा प्रेषक का, तो आवासा केंद्र हमने लिख दिया। पुनः दिनांक यहाँ पर 24 जुलाई 2020 ये दिनांक हो गया। दिनांक का फॉर्मेट भी ध्यान रखेंगे। नंबर में तिथि, उसके बाद महीने शब्दों में और सत्र नंबर में। उसके बाद प्रति, जिस व्यक्ति के लिए आप पत्र लिख रहे हैं उसके लिए ये सेवा में उसी का दूसरा शब्द है प्रति। प्रति यानी मान लीजिए आपने पोस्ट मास्टर को पत्र लिखा तो प्रति, फिर उसका पद पोस्ट मास्टर, उसके बाद पता उनका जहां के वो पोस्ट मास्टर हैं, मान लीजिए जलालपुर अंबेडकर नगर, तो ये उनका पता हो गया। उसके बाद विषय, जिस विषय के लिए आप पत्र लिख रहे हैं वो संक्षिप्त रूप से यहाँ पर लिखेंगे कि खाता खुलवाने के लिए। उसके बाद संबोधन, और ये संबोधन महोदय या मान्यवर, पुनः विषय विस्तार उसके नीचे ये लाइन पूरी छोड़ देंगे ऊपर वाला। विषय विस्तार में उस विषय को लेकर पूरा विवरण देंगे जिस बात के लिए आप पत्र लिख रहे हैं। और सबसे अंत में धन्यवाद और स्वनिर्देश यानी अपने लिए भवदीय, जो व्यक्ति पत्र लिख रहा वो अपने लिए लिखता है भवदीय या प्रार्थी, और अपना नाम आपको नहीं लिखना है बोर्ड परीक्षा में, वहाँ पर नाम लिखना मना होता है, इसलिए आप उनकी जगह पर आबासा, ए बी सी या ऐसे ही एक्स वाई जेड कुछ संकेत आप दे देंगे। तो जरा हम इसे किसी प्रश्न के उत्तर के संदर्भ में देखें तो और स्पष्ट होगा। किसी प्रतिष्ठित समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखकर प्रशासन व्यवस्था का ध्यान सड़कों पर हो रही दुर्घटनाओं की ओर दिलाइए। तो यहाँ पर एक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखना है, तो ध्यान दीजिएगा कि उसे प्रशासन व्यवस्था का ध्यान सड़कों पर हो रही दुर्घटनाओं की ओर दिलवाने के लिए पत्र लिख रहे हैं। पत्र के प्रारूप में देखें, सबसे ऊपर परीक्षा भवन यानी प्रेषक का पता, परीक्षार्थी परीक्षा भवन से पत्र लिख रहा है, इसलिए उसने प्रेषक के पता के स्थान पर परीक्षा भवन दिल्ली लिख दिया। ये उसका परीक्षा भवन यानी प्रेषक का पता हो गया। उसके बाद दिनांक 20 जनवरी 2000 पता हो गया, यहाँ पर 2021-22 जो भी लिखना है। उसके बाद सेवा में, यहाँ पर आप प्रति भी लिख सकते हैं या सेवा में भी सही है। संपादक महोदय, दैनिक हिंदुस्तान, नई दिल्ली, ये हो गया पत्र पाने वाले के पद का नाम और उसका पता। उसके बाद विषय, सड़क दुर्घटनाओं हेतु, ये हो गया विषय जो कि बहुत संक्षिप्त दो तीन शब्दों में लिखा जाता है। उसके बाद विषय विस्तार, संबोधन लिखा अपने मान्यवर, मैं इस पत्र के माध्यम से प्रशासन व्यवस्था का ध्यान दिन प्रतिदिन बढ़ती हुई सड़क दुर्घटनाओं की ओर आकर्षित करना चाहती हूँ। हमारे क्षेत्र में लोग ट्रैफिक बत्तियों के नियमों का पालन नहीं करते, जिसके कारण सड़क पर आए दिन दुर्घटनाएं होती रहती हैं। ट्रैफिक पुलिसकर्मी भी अपनी जिम्मेदारी उचित प्रकार से नहीं निभाते, वह मूक दर्शक बनकर दूर बैठे रहते हैं। कई ट्रकों पर अत्यधिक सामान लदा होता है तथा वे तेजी से वाहनों को चलाते हैं जो दुर्घटनाओं का कारण बनते हैं। अतः प्रशासन व्यवस्था से मेरा निवेदन है कि यातायात के कारण सड़क पर हो रही दुर्घटनाओं के संदर्भ में गंभीरतापूर्वक विचार करके उचित कदम उठाया जाए। आपकी अति कृपा होगी। सा धन्यवाद। और सबसे अंत में भवदीय यानी प्रार्थी काखागा और कश्मीरी गेट दिल्ली। इस तरीके से बच्चों ध्यान रखिएगा कि इस पत्र का जो विषय है वो दो भागों में है। पहले भाग में आपने जो जिस विषय वस्तु को ध्यान में रख के पत्र लिखा है उसका विस्तार पूर्वक वर्णन करेंगे, और दूसरे भाग में आप जिस व्यक्ति को पत्र लिख रहे हैं उससे क्या चाहते, क्या निवेदन करते हैं उसके बारे में लिखेंगे। जैसे यहाँ लिखा है, अतः प्रशासन व्यवस्था से मेरा निवेदन है कि यातायात के कारण सड़क पर हो रही दुर्घटनाओं के संदर्भ में गंभीरतापूर्वक विचार करके उचित कदम उठाया जाए, आपकी अति कृपा होगी। इस तरीके से ये दो भाग में लिखेंगे। एक और उदाहरण देखते हैं। छात्रों के लिए अधिक खेल सामग्री उपलब्ध कराने का अनुरोध करने का करते हुए अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य महोदय को प्रार्थना पत्र लिखिए। तो बच्चों एक बात तो आपको ध्यान देना है, जब आप प्रधानाचार्य यानी अपने ही किसी संस्था में जहां पर आप रहते हैं वहां पर रहते हुए पत्र लिखेंगे, दूर के व्यक्ति को पत्र नहीं लिख रहे हैं, रहते हुए पत्र लिखेंगे, तो वहां पर आपको केवल एक पता दिखाना है और वह पता प्राप्तकर्ता का पता होगा। जैसे आपने प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखा तो पहले प्रेषक का पता वाला फॉर्मेट आपने देखा था, लेकिन यहाँ पर सीधे सीधे पत्र आप सीधे लिखेंगे। बाएं हाथ में किनारे प्रति प्रधानाचार्य महोदय, राजकीय प्रतिभा विकास विद्यालय, सिविल लाइन, नई दिल्ली, ये उसका पद और पता हो गया। उसके बाद दिनांक 1 जनवरी 2022, पुनः विषय अधिक खेल सामग्री उपलब्ध कराने हेतु विषय था। उसके बाद संबोधन महोदय, विनम्र निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय का 10वीं कक्षा का विद्यार्थी हूँ। हमारे विद्यालय में खेल का मैदान तो काफ़ी बड़ा और आकर्षक है, किंतु खेल सामग्री छात्रों के अनुपात में अत्यंत कम है।
खेल के पीरियड में छात्र खेल नहीं पाते, यहाँ तक कि खेल प्रतियोगिताओं की तैयारी करने के दौरान भी इस समस्या का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण खेल का स्तर नीचे गिरता जा रहा है। हमारे विद्यालय में काफ़ी समय से कोई खेल का नया सामान नहीं खरीदा गया, विद्यार्थियों को टूटे फूटे सामान से ही खेलना पड़ता है। यह स्थिति अत्यंत चिंताजनक है। अतः अब देखिए दूसरे पैराग्राफ में आप समस्या के समाधान के बारे में सीधा निवेदन करेंगे। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि विद्यालय में अधिक खेल सामग्री उपलब्ध कराने की कृपा करें, जिससे छात्र पढ़ाई के साथ साथ खेल में जीतकर विद्यालय का नाम ऊंचा करें। धन्यवाद। और उस व्यक्ति जिसको आप पत्र लिख रहे हैं यानी प्रधानाचार्य जी से जो आपका संबंध है, अगर आप यहाँ पर उनके शिष्य हैं तो आपका आज्ञाकारी शिष्य का खा गा। मान लीजिए कोई बाहरी व्यक्ति अगर पत्र लिखता तो वो प्रार्थी होता या भवदी होता तो लिखता कि भवदी और अपना नाम यानी ए बी सी डी या का खा गा जो उसका नाम होना चाहिए। तो इस तरीके से प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखने में थोड़ा सा अंतर हो जाता है कि जहाँ पर आप अन्य अधिकारियों को जब पत्र लिखते हैं तो सबसे ऊपर प्रेषक का पता, उसके बाद दिनांक लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखते समय आप सीधे सीधे प्रति में यानी सेवा में लिख करके उनका पद, पता और फिर दिनांक, उसके बाद विषय और पुनः विषय विस्तार और सबसे अंत में स्वनिर्देश करेंगे। चलिए एक उदाहरण और देखते हैं। अपने क्षेत्र में बढ़ते हुए अपराधों की रोकथाम के लिए थानाध्यक्ष को पत्र लिखकर निवेदन कीजिए। तो देखिए यहाँ पर थानाध्यक्ष को पत्र लिखना है, यानी जो बाहरी व्यक्ति हैं उसी संस्था के नहीं है ये जिस संस्था में आप हैं, तो सीधा है कि पहले प्रेषक का पता एक बटा दो ए विरामखंड गोमती नगर लखनऊ, इसके स्थान पर परीक्षा भवन भी लिखा जा सकता है। तो परीक्षा भवन ये हो गया प्रेषक का पता जहां से पत्र लिखा जा रहा है। उसके बाद दिनांक 6 जनवरी 2022। फिर जिस व्यक्ति को पत्र लिख रहे हैं यानी प्रापक, पत्र को पाने वाला, उसका पद और पता प्रति थानाध्यक्ष महोदय और उनका पता है गोमती नगर लखनऊ, इस थाने के वो थानाध्यक्ष हैं। विषय, उसके बाद विषय लिखते हैं अपराधों की रोकथाम हेतु संक्षिप्त रूप से प्रश्न में देख लीजिए जिस विषय पर है उसको बहुत छोटा बना लीजिए। अपराधों की रोकथाम के लिए, इसके लिए आपने पत्र लिखा है तो विषय बहुत छोटा, दो तीन शब्दों में। उसके बाद विषय विस्तार, संबोधन करेंगे महोदय, मान्यवर, इसके स्थान पर महोदय या मान्यवर कोई भी लिखा जा सकता है। मैं लखनऊ के विरामखंड ए गोमती नगर का एक जागरूक नागरिक हूँ। पहले पैराग्राफ में आप अपनी समस्या का विस्तार करेंगे। मैं इस पत्र के माध्यम से आपका ध्यान हमारी कॉलोनी में बढ़ते हुए अपराध की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ। हमारी कॉलोनी अपनी शांतिप्रियता के लिए प्रसिद्ध है, पर आजकल यहाँ पर अपराधों का बोलबाला है। राह चलते पर्स छीनना, गले चेन छीनना, बेबाक सड़क चलते बच्चों को पीटना आदि तो आम बात हो गई है। अभी पिछले सप्ताह ही पार्क में घूमने के लिए जाती हुई तीन महिलाओं के चेन खींच ली गई। हम इस कॉलोनी के निवासी स्वयं को असुरक्षित महसूस करने लगे हैं। डर के मारे लोगों ने घर से निकलना बंद कर दिया है। इस तरीके से आपने पहले पैराग्राफ में पूरा विषय विस्तार लिखा। अब दूसरे पैराग्राफ में आप समस्या का समाधान क्या चाहते हैं ये लिखेंगे और वो निवेदन के साथ, अतः आपसे निवेदन है कि आप हमारी कॉलोनी में मुस्तैदी से रात भर गश्त करवाएं जिससे अपराधियों को पकड़कर दंडित किया जा सके और हर नागरिक स्वयं को सुरक्षित महसूस कर सके।
सा धन्यवाद। और सबसे अंत में उनका आपसे कोई सीधा संपर्क नहीं, कोई रिलेशन नहीं है, अनौपचारिक पत्र की तरह आपका या आपकी ऐसा कुछ नहीं लिखना है। तो सबसे अंत में आप ने लिख दिया प्रार्थी और अपने नाम की जगह आप लिखेंगे का खा गा। बोर्ड परीक्षा में नाम नहीं लिखा जाता, वास्तविक जीवन में जब आप पत्र लिखें तो नाम लिख सकते हैं, वहाँ पर नाम लिखेंगे वहाँ पर। इसलिए ये तीसरा उदाहरण था। एक उदाहरण और देख लीजिए। स्वास्थ्य विभाग के लापरवाह रवैये के कारण खाद्य पदार्थों में मिलावट की समस्या गंभीर होती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के निदेशक के नाम इस समस्या का शिकायत करते हुए समाज सेवी विजय कुमार झा के नाम से पत्र लिखिए। अब देखिए यहाँ पर जिसे पत्र लिखना उसका नाम दे दिया है, इसलिए ध्यान रहे कि प्रेषक के नाम के स्थान पर यहाँ पर विजय कुमार झा लिखना होगा। तो सबसे पहले प्रेषक का पता, केवल पता, तो पत्र लिख रहा है विजय कुमार झा का पता, और वो है परीक्षा भवन नई दिल्ली। दिनांक 4 मार्च, प्रति निदेशक महोदय। ये है पत्र पाने वाले का पद और उसका पता। निदेशक महोदय स्वास्थ्य विभाग के निदेशक हैं वो, और वो स्वास्थ्य विभाग नई दिल्ली, ये उनका पद और पता हो गया। विषय क्या है, संक्षिप्त बनाइए। विषय है खाद्य पदार्थों में मिलावट की समस्या की शिकायत हेतु, ये संक्षिप्त हो गया। और उसके बाद इस विषय का विस्तार महोदय, और उसके बाद इस पत्र के माध्यम से मैं आपका ध्यान इन दिनों खाद्य पदार्थों में बढ़ती हुई मिलावट जैसी गंभीर समस्या की ओर ध्यान दिलाना चाहता हूँ। खाद्य पदार्थों में मिलावट तो आज आम बात हो गई, दूध घी तेल तो असली आ ही नहीं रहा। मिठाइयों में मिलावट का धंधा तो त्योहारों के अवसर पर चरम पर पहुंच जाता है। आज ना तो सब्जी शुद्ध है और ना ही मसाले। दूध में मिलावट तो ना जाने कितने मासूमों की हत्या कर चुकी है। शुद्ध पनीर मिलना तो अब एक सपना सा होकर रह गया है। इस तरीके से पत्र में पहले आपने विषय का विस्तार किया और अंत में आप उनसे चाहते क्या हैं जिसे पत्र लिख रहे हैं। अतः आपसे मेरा निवेदन है कि इस तरह के लोगों पर कड़ी नज़र रखी जाए, उनके खिलाफ सख्त कदम उठाया जाए जिससे इस पर रोक लगाई जा सके। दूसरे पैराग्राफ में आप संक्षिप्त रूप से जो उम्मीद करते हैं पत्र लिखने वाले से वो सीधा सीधा लिखेंगे और सबसे अंत में साथ धन्यवाद, और उनसे आपका कोई संबंध नहीं, इसलिए यहाँ पर भवदी और सबसे अंत में का खा गा ये आपका नाम, और इसकी जगह पर समाज सेवी विजय कुमार झा भी लिख सकते हैं, क्योंकि भवदी विजय कुमार झा ही पत्र ये लिख रहे हैं, तो ये आप उनका नाम लिखा जा सकता है। तो बच्चों ये था औपचारिक पत्र का प्रारूप। आपको ध्यान रखना अनौपचारिक और औपचारिक में दो तीन अंतर विशेष रूप से। सबसे पहला ये, जब प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखेंगे तो सीधे सेवा में या प्रति लिखकर सीधा पत्र पाने वाले का पद और पता, उसके बाद दिनांक, उसके बाद विषय और विषय विस्तार कर देंगे। लेकिन जब पत्र हम प्रधानाचार्य जी के अलावा अन्य किसी को लिखते हैं तो वहां पर सबसे पहले प्रेषक का पता ऊपर, उसके बाद दिनांक, उसके बाद जिस व्यक्ति को पत्र लिख रहे हैं उसका पता पद के साथ और विषय, उसके बाद विषय विस्तार, तो दोनों में अंतर हो जाता है। और एक अनौपचारिक पत्र में विषय नहीं लिखा जाता, लेकिन यहाँ पर विषय जरूर लिखा जाता है। तो ये दो बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। उम्मीद करते हैं कि आपको ये पत्र का प्रारूप समझ में आया होगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।